Hello everyone, welcome back to my channel Unfold Learning. और आज मैं आपके साथ लेके आई हूँ एक और solution video, essential ICSE mathematics for class 7 by A Das Gupta and A Kumar. और हम इसका टॉपिक data handling की सेकेंड यूनिट probability आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसकी exercise 2 हम सॉल्व करेंगे। तो एक्सरसाइज स्टार्ट करने के पहले अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस मिस कर दिए हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है, सो आप वहाँ से आप डायरेक्टली देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मेरे चैनल के कमेंट सेक्शन में या फिर मेरे telegram group को ज्वाइन करके, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है, वहाँ से आप डायरेक्टली मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी exercise 2 के साथ। तो पहले हम बेसिक्स जान लेते हैं, probability होता क्या है। Probability is about estimating how likely something is to happen. Probability basically estimation होता है किसी भी चीज़ के होने का। जैसे कि अगर हम लूडो खेल रहे हैं, लूडो में डाइस को हम रोल करते हैं, सो probability है 1 आ जाए, probability है 6 आ जाए, probability है 3 आ जाए, तो इस तरीके से जो भी नंबर आएगा डाई के ऊपर, that we can not predict, पहले से हम बता नहीं सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम कॉइन को टॉस करते हैं तो हम ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं 110% श्योरिटी के साथ कि उसमें हेड आएगा कि टेल आएगा। ओके, और इसी तरीके का एग्जाम्पल मैं एक और देना चाहूंगी, जैसे कि कल बारिश होगी कि नहीं, ये नहीं पता है। इट्स प्रोबेबली कि बारिश हो भी सकती है, इट इज़ अ probability कि बारिश नहीं भी हो सकती है। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ों में हम लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग में भी देख सकते हैं कि अगर हमने क्लास में 40 स्टूडेंट्स को एक स्पोर्ट खेलने के लिए बोला है, मान लीजिए बैडमिंटन खेलने के लिए हमने बच्चों को बोला, सो कुछ बच्चे चाहेंगे कि वो खेलें क्योंकि उनकी लाइकिंग है, और कुछ बच्चे चाहेंगे कि हम नहीं खेलें क्योंकि वो डिसलाइक करते हैं। तो ये probability डिपेंड करता है कि कितने लोग उसको पसंद करते हैं और कितने लोग उसको पसंद नहीं करते हैं। So such type of incidents that are going to happen is called probability, that comes under the experiment of probability. So chance क्या होता है? It is a probability और likelihood of something to happen. जैसे कि अगर हमने कॉइन टॉस किया है तो हेड आएगा, टेल आएगा, ये कुछ भी चांस, बाय चांस कुछ भी आ सकता है। It can be head, it can be tail. So उस इवेंट की जो हेड आएगा या टेल आएगा उसको हम चांस बोलते हैं। Next is experiment and event. An action which yield some outcome is called experiment and event is any set of possible outcome. जैसे कि हमने कॉइन को टॉस किया तो ये हमारा एक्सपेरिमेंट है, हम कॉइन को टॉस कर रहे हैं। अब उसमें हेड आया तो वो उसका इवेंट हो गया, या फिर टेल आया तो उसका इवेंट हो गया। इसी तरीका का एक और एग्जाम्पल, हम डाइस को जब हम रोल करते हैं, सो डाई को रोल करना एक एक्सपेरिमेंट है, उसमें कि वन आएगा या टू आएगा या थ्री आएगा, these are the events that are going to happen. So finally we have only one formula to remember in this, that the probability of an outcome is equal to number of outcomes divided by the total number of experiments. तो बस यही एक फॉर्मूला आपको यहाँ पर याद रखना है। सो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Tell whether the following A is certain to happen, B may happen but is not certain, C is impossible. तो यहाँ पर ए मार्क करना है जहां पर कुछ चीज हो सकती है, ऐसा probability हो सकती है। बी मार्क करना है कि अगर मे हैपन मतलब ये हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, ये फिफ्टी फिफ्टी वाला चांस है। और इज इम्पॉसिबल फॉर सी के ऐसा हो ही नहीं सकता है, उसके लिए हमको सी मार्क करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है tomorrow will be a rainy day. तो रेन हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, फिफ्टी फिफ्टी चांस है, तो यहां पर हम मार्क करेंगे B. The outcome of throw of die is seven. तो क्या हम लूडो खेलते समय सेवन ला सकते हैं डाइस में? नहीं ना, पॉसिबल ही नहीं है। So it is impossible, we'll mark it C. A tossed coin shows head. Yes, head आ सकता है, हो भी सकता है और नहीं भी, so it is B. You are younger today than tomorrow. आज हम छोटे हैं कल से। Yes, it is true, this is exactly true, तो हम इसको ए मार्क कर देंगे। Next is sun comes up from the west. No, sunrise कहां से करता है? ईस्ट से करता है, तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। A cockroach grows to three metre height. क्या कॉकरोच की हाइट थ्री मीटर हो सकती है? No, it can not be possible, so it is C. The volume of a cube with a longer side will be larger. तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर लार्जर साइड होगी तो लार्जर वॉल्यूम आएगा, ये पॉसिबली हंड्रेड परसेंट श्योर है। सो इसका answer हम लिखेंगे A. A circle with a larger area will have its area radius larger. Yes, ज्यादा रेडियस होगा तो ज्यादा एरिया निकल के आएगा। So hence this is also hundred percent sure. In a test of thirty marks student secured thirty two. क्या तीस नंबर के क्वेश्चन में बत्तीस नंबर आ सकते हैं? नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। So it is C. A ball drawn from a bag of balls of red colour only is green. तो क्या जिसके अंदर रेड बॉल्स है उसमें से ग्रीन बॉल निकल के आ सकती है? नहीं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। So it is C option.
Next, one get a number less than 1 on throwing a die. किसी को जब डाई थ्रो करनी होगी तो 1 से कम नंबर आ सकता है क्या? लूडो में 1 से कोई न, कम नंबर होता है? नहीं होता है। So hence this question is impossible. Today the moon will revolve around the will not revolve around the earth. तो क्या ऐसा पॉसिबल है? No, this is the natural thing, इसको हम कभी भी नकार नहीं सकते हैं, it is impossible. Next question number 2, identify the false statements. The probability of certain event is 0. क्या किसी भी इवेंट के होने की पॉसिबिलिटी 0 हो सकती है? अगर हम डाई थ्रो करेंगे तो या तो 1 आएगा या 2 आएगा या 3 आएगा, कुछ ना कुछ तो आएगा, 0 तो हो ही नहीं सकता है। अगर हम कॉइन को टॉस करते हैं या तो हेड्स आएगा या फिर टेल आएगा, ऐसा बीच में तो खड़ा रह नहीं सकता। So that means the event probability can not be 0. The probability of impossible event is 1. No, impossible event की probability 0 हो सकती है, 1 कभी नहीं हो सकती। So this is false. The chance of getting heads in throw of a coin is 50-50. Yes, this is true. Next, in the throw of die, the probability of getting number 1 is 1. No, die में 6 होते हैं तो टोटल आउटकम 6 हो जाएंगे और 6 आ सकता है या 1 आ सकता है 1 टाइम, तो 1 बाई 6 इसका answer होना चाहिए। So this is false. You will get to know in the question जब डिटेल में हम करेंगे आगे। When a coin is tossed, there are 2 possible outcomes. Yes, जब हम किसी कॉइन को टॉस करते हैं या तो हेड्स आता है या फिर टेल आता है, दो ही आउटकम हो सकते हैं। So this statement is true. Next, when the month is chosen at random, there are 12 possible outcomes. Yes, अगर कोई मंथ को हमें चूज करना है पूरे साल भर में तो there are 12 months, so 12 में से हमको चूज करना पड़ेगा। So this is true. Hence, this question is complete. Next question number 3. A coin is tossed 250 times. The head side appears 136 times and the tail side 114 times. When the coin is tossed at random, find the probability of getting heads and tails. तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं total numbers of experiment. Experiments या फिर कितनी बार हमने इस एक्सपेरिमेंट को दोहराया है, that is 250 times. Okay, so first is, now we know that the number of times head appears is 136, ये हमको गिवन है यहाँ पे। So therefore probability of getting heads is equal to number of times heads appears divided by total number of experiments, that is 136 divided by 250. तो इसको हम कैंसिल कर देंगे 2 के साथ, 2 6 ज़ा 12, 2 8 ज़ा 16, 2 1 ज़ा 2 2 ज़ा 2 5 ज़ा। Next is for tails. So number of times tails appears is 114, this is given. So therefore probability of getting tails is equal to number of times tail appears divided by total number of experiments, that is 114 divided by 250. So 2 fives are, 2 sevens are, 2 ones are, 2 twos are and 2 fives are. So 57 by 125 is the answer. Next is question number 4. Two coins are tossed simultaneously 100 times and the result are the following: double heads 36 times, single heads 33 times, double tails 31 times. So when two coins are tossed at random, what are the probability of getting double heads, single heads and double tails? So total अपने पास experiments हैं 100 times हमने ये experiment दोहराया है। So यहाँ लिख देंगे total number of experiments is equal to 100. So first आपको निकालना है double heads. So number of times double heads appears is 36. ये हमको given है 36 times. So probability of getting double heads is equal to number of times double heads appears divided by total number of experiments. So it is 36 by 100, cancel हो जाएगा 4 के साथ, 4 nines and 4 25 ज़ा. Second is for single head. So number of times single heads appears is equal to 33. So probability of getting single head will be equal to number of times single heads appears divided by total number of experiments. So total number of experiment हमारे पास 100 given है. So 33 divided by 100, तो ये cancel नहीं होगा, तो as it is इसका answer हो जाएगा. Last part is double tails. So number of times double tails appears is 31 times given है हमको. So probability of getting double tails is equal to number of times the double tails occur, 31 divided by the total experiment, that is 100. Next is question number 5. A survey of 150 students showed that 78 of them liked cricket while the rest did not. Out of these students, one is chosen at random. Find the probability that the chosen student like cricket or does not like cricket. तो सबसे पहले यहाँ पर total number of students हमारे पास हैं 150. Number of students likes cricket are 78 and number of students does not like cricket are 150 में से हम 78 माइनस कर देंगे which is equal to 72. So first part is probability the chosen students likes cricket is equal to number of students like cricket divided by total number of students, that is 72 divided by 150, which is equal to 13 by 25. 6 से ये कैंसिल हो जाएगा, 78 है यहाँ पर। Second probability the chosen student does not like cricket is equal to number of students does not like cricket divided by total number of students, which is 72 upon 150. फिर से ये कैंसिल हो जाएगा 6 के साथ, so it will be 12 by 25 as the answer. Next is question number 6. A survey of 100 kids reveals that 56 like the chocolate of brand X while 44 dislike them. Out of these kids, one is chosen at random. What is the probability that the chosen kid like or dislike the chocolates of brand X? So यहाँ पर हम total number of kids लिख लेते हैं, that is 100. Number of kids like the chocolates is equal to 56 and number of kids dislikes the chocolates is 44. So now first हम निकालेंगे probability the chosen kid like the chocolate is equal to number of kid like the chocolate 56 divided by the total, that is 100. It is going to be 14 upon 25. Second is the probability the chosen kid dislike the chocolate is equal to number of kids dislike the chocolate divided by the total number of kids, that is 44 divided by 100. 4 से ये कैंसिल हो जाएगा, 11 upon 25 is the answer. Hence the exercise has been complete. I hope आपको मेरे solution वीडियो ज़रूर पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मेरे चैनल के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And also you can join me up at my Telegram group mentioned in the description box. Please do like and share my video with your family and friends, and don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching.